Robert Frost Robert Frost जो कि एक अमेरिकन पोइट हैं, इनका कंप्लीट नाम रॉबर्ट ली फ्रॉस्ट है। Robert Frost मार्च 26, 1874 को सैन फ्रांसिस्को कैलिफोर्निया यूएसए में पैदा हुए हैं और जनवरी 29, 1963 को बॉस्टन मैसाचुसेट्स यूएसए के अंदर इनकी डेथ हुई है। अब यहाँ पर Robert frost के लाइफ पीरियड को ज़रा गौर से देखें कि 1874 से लेकर 1963 तक ये ज़िंदा रहे हैं और ये जो टाइम पीरियड है ये तो ट्वेंटियथ सेंचुरी का टाइम पीरियड बनता है, यानी वो टाइम पीरियड जिसके अंदर वर्ल्ड वॉर वन और वर्ल्ड वॉर टू दोनों हुई हैं। मीन्स ये कि इनका जो राइटिंग स्टाइल है ना, इसके अंदर हमें ये जो एलिमेंट्स हैं वर्ल्ड वॉर के, इससे रिलेटेड भी चीज़ें देखने को मिलेंगी। वर्ल्ड वार वन और वर्ल्ड वार टू के ऊपर डिटेल लेक्चर्स मौजूद हैं, अगर आपने वो नहीं देखे तो उन्हें ज़रूर देख लीजिएगा। यहाँ पर एक और पॉइंट वाज़ेह करता चला जाऊं कि Robert frost को रोमांटिक पोइट भी कहा जाता है, लेकिन आपने कहना है कि ये जो रोमांटिक एरा है इसका टाइम पीरियड तो 1798 से लेकर 1837 तक है, तो Robert frost फिर इस जनरेशन से कैसे बिलोंग करते हैं? यानी कि इनका जो लाइफ पीरियड है वो तो 1874 से शुरू हो रहा है, दूसरी तरफ जो रोमांटिक पीरियड है वो तो 1837 पे जाके ख़त्म हो जाता है। तो भाई क्या वजह है कि Robert frost को हम रोमांटिक पोइट भी कहते हैं? उसकी वजह यह है कि अगरचा 1837 के अंदर रोमांटिक पीरियड मुकम्मल हो चुका था, लेकिन जो Robert frost है ना, इन्होंने भी बहुत ज़्यादा लिखा है, यानी कि इनका जो लिखा हुआ वर्क है ना वो नेचर के ऊपर ही लिखा गया है। वो हमें इंडिकेट करेगा लव फॉर नेचर। इनके जो वर्क्स हैं उनके अंदर हमें जो थीम्स मिलेंगे वो यही होंगे कि नेचर से रिलेटेड इन्होंने बहुत ज़्यादा पोइट्री की है। तो इसलिए इनको कहा जाता है कि ये भी रोमांटिक पोइट ही हैं, यानी ये भी नेचर से लव करने वाले हैं। बेसिकली जो रोमांटिक पोइट होता है ना, उसका ये नहीं कि वो रोमांटिक एरा से ही बिलोंग करे, बल्कि उसका असल में मीन्स ये होता है कि उसने नेचर से लव किया है। तो यहाँ पे आपने ये याद रखना है कि रोमांटिक पोइट से मुराद ऐसा पोइट है जो लव फॉर नेचर यानी नेचर पर लिखता है, नेचर से मोहब्बत करता है। इसका हरगिज़ मतलब ये नहीं है कि वो रोमांटिक एरा से लाजमी तौर पर बिलोंग करता हो। अब ये ट्वेंटियथ सेंचुरी का पोइट है तो इसको हम जो रोमांटिक पोइट कहते हैं। तो ये ज़रा एक छोटा सा पॉइंट था, इसको अच्छी तरह से याद रख लीजिएगा। Robert frost एक मिडिल क्लास फैमिली से बिलोंग करते हैं, यानी ये ज़्यादा रिच नहीं होते, इनके पास ज़्यादा रिसोर्सेज मौजूद नहीं होते। Robert frost के फादर विलियम प्रिस्कॉट फ्रॉस्ट, जिन्हें जे आर बी शॉर्ट फॉर्म में कहते हैं, ये एक जर्नलिस्ट के तौर पर काम किया करते हैं। अब Robert frost के साथ पहली ट्रेजेडी ये होती है कि 1885 के अंदर इनके फादर की डेथ हो जाती है। अब इनकी सारी फैमिली जो कि एक मिडिल क्लास फैमिली है, इनके फादर के ऊपर ही सर्वाइव कर रही होती है। जब अठारह के अंदर इनके फादर की डेथ हो जाती है तो फिर Robert frost के ऊपर बहुत ज़्यादा ज़िम्मेदारी आ जाती है। तो लेकिन ये ज़िम्मेदारी क्या करें, Robert frost तो अभी बच्चे होते हैं। तो Robert frost अपने बहन भाइयों के साथ, अपनी मदर के साथ, अपने जो ग्रैंड फादर्स हैं उनके पास चले जाते हैं और वहाँ जाकर Robert frost अपने ग्रैंड फादर्स की हेल्प से लॉरेंस हाई स्कूल के अंदर अपनी एजुकेशन को शुरू करते हैं और यहाँ से ये मैट्रिक करते हैं। और याद रखिएगा कि इसी हाई स्कूल के अंदर इनकी मुलाकात होती है एलिनर वाइट से, जो कि इनकी क्लास फेलो ही होती हैं। इनको इनसे प्यार हो जाता है और एलिनर वाइट भी Robert frost को बहुत ज़्यादा पसंद करती हैं। और ये भी एलिनर वाइट जो लड़की है ना, इसका भी शुरू ही से यानी स्कूल ही से पोइट्री की तरफ बहुत ज़्यादा इंटरेस्ट होता है। तो मीन्स ये कि एलिनर वाइट और Robert frost दोनों को पोइट्री की तरफ इंटरेस्ट होता है। Robert frost first time इसी स्कूल के अंदर एलिनर वाइट को प्रपोज कर देते हैं, लेकिन एलिनर वाइट जो कि अपने करियर को लेकर बहुत ज़्यादा कॉन्शियस होती हैं, ये इनको रिजेक्ट कर देती हैं। मीन्स ये कि रिजेक्ट नहीं करती, वो यह कहती हैं कि हमें पहले कुछ और पढ़ लेना चाहिए, यानी हम अच्छी तरह से डिग्री होल्डर हो जाएं, then उसके बाद फिर हम मैरिज की तरफ आएंगे। तो इस पर Robert frost जो है वो अपना जो उन्होंने प्रपोज किया होता है उसको वापस ले लेते हैं और दोनों जो है वो स्टडी की तरफ बढ़ते चले जाते हैं। हाई स्कूल से निकलने के बाद Robert frost Dartmouth college को ज्वाइन करते हैं और इसके बाद ये हार्वर्ड यूनिवर्सिटी के अंदर भी पढ़ते हैं। अब ये हार्वर्ड यूनिवर्सिटी के अंदर डायरेक्ट ही कॉलेज से फ्री होकर नहीं चले गए थे, बल्कि 1895 के अंदर यानी 1885 के अंदर ना ये शादी कर लेते हैं एलिनर वाइट। ये वही लड़की है लॉरेंस हाई स्कूल के अंदर जिनको Robert frost ने पहली दफ़ा प्रपोज किया था और इन्होंने Robert frost को रिजेक्ट कर दिया था, लेकिन 1895 के अंदर इन दोनों की शादी हो जाती है। Robert frost जो कि एक मिडिल क्लास फैमिली से बिलोंग करने के अलावा अभी तक बेरोजगार होते हैं, यानी 1895 के अंदर जब इनकी मैरिज हो जाती है एलिनर वाइट से, तब भी इनके पास कोई अच्छा रोजगार मौजूद नहीं होता है, जिसकी वजह से इन्हें फाइनेंशियली डिप्रेशन का सामना करना पड़ता है। और इस शादी से इनको छः बच्चे होते हैं, जिनमें से दो बच्चों की डेथ बहुत जल्दी ही हो जाती है। इनके बच्चों में Elliot Forrest, Irma Forrest, Carol Forrest, Eleanor Forrest, Bettina Forrest, Lizzie Forrest और बेला लाइंस फॉरेस्ट शामिल हैं। Robert frost अपने लिटरेरी करियर को अच्छी तरह से बनाने के लिए 1897 के अंदर हार्वर्ड यूनिवर्सिटी को ज्वाइन करते हैं और इसके अंदर ये सिर्फ दो साल तक ही पढ़ते हैं फाइनेंशियली डिप्रेशन की वजह से, और शादी के बाद बच्चों की ज़रूरियात भी तो अब पूरा करनी थी ना, तो इसलिए दो साल बाद ही ये हार्वर्ड यूनिवर्सिटी को छोड़ देते हैं और इसके बाद ये अपना जो प्रोफेशनल वर्क है उसको शुरू कर देते हैं। Robert frost अपनी पहली poem weekly literary journal the Independent के अंदर पब्लिश करवाते हैं।
अब जर्नल को आप समझते ही हैं कि जिसे रोज़ नामचा कहते हैं ना, न्यूज़पेपर्स के अंदर, अखबारात के अंदर कुछ पोइट जो होते हैं वो अपने नॉवेल्स लिखा करते हैं, अपनी पोइम्स ऐड करवा दिया करते हैं। तो इसी तरह Robert frost ने the independent journal के अंदर अपनी पहली पोइम पब्लिश करवाई, जिनका टाइटल माई बटरफ्लाई और इसके साथ एक और पोइम थी एन एलिजी। Robert Frost ने 1900 से लेकर 1909 तक, मीन्स ये कि 1900 से लेकर इन्होंने 1909 तक बहुत ज़्यादा लिटरेरी वर्क लिखा, लेकिन इनको कोई फेम नहीं मिली। और ये इस वक्त यहाँ पर रह रहे थे डेरी के अंदर, जो कि न्यू हैम्पशायर नाम की एक जगह है। तो यहाँ पर इन्होंने रहते हुए बहुत ज़्यादा पोइम्स लिखी, बहुत ज़्यादा अपना वर्क लिखा, लेकिन इनको कोई फेम नहीं मिला। और इसी तरह 1911 के अंदर, यानी 1911 के अंदर, अब इनकी उम्र 40 साल हो चुकी थी, लेकिन इनको कोई फेम नहीं मिल रहा था। और इस वक्त इन्हें फेम की नहीं बल्कि पैसों की थी कि मैं अपने वर्क्स को पब्लिश करवाऊं और मेरे पास कुछ अर्निंग हो जिसकी वजह से मैं अपनी जो फैमिली है उसकी अच्छी तरह से देखभाल कर सकूं। लेकिन अमेरिका के अंदर रहते हुए ऐसा कुछ भी नहीं हुआ। Then इनको किसी ने कहा कि जो इंग्लैंड है ना, आप लंदन के अंदर जाएं, वहाँ पर आपकी पोइम्स की बहुत ज़्यादा डिमांड होगी, वहाँ जाकर इनको पब्लिश करवाएं। तो इन्होंने ये फैसला किया, इनके पास जो थोड़े बहुत खेत खलियान और जानवर थे इनको सेल करके ये इंग्लैंड के अंदर लंदन चले गए। अब लंदन में जाकर इनकी मुलाकात होती है एडवर्ड थॉमस के साथ, जो कि इनके बहुत अच्छे दोस्त साबित होते हैं। और एडवर्ड थॉमस से इंस्पायर होकर इन्होंने the road not taken, जिसको हम नेक्स्ट लेक्चर के अंदर इंशाल्लाह डिस्कस करेंगे, ये इनकी काफ़ी फेमस पोइम है, इसको इन्होंने लिखा है। इस पोइम को इन्होंने लंदन के अंदर एडवर्ड थॉमस से इंस्पायर होकर लिखा है। 1912 के अंदर जब ये लंदन चले गए तो वहां पर जाकर इन्होंने अपनी फर्स्ट बुक ऑफ पोइम को पब्लिश करवाया, जिसका टाइटल था अ बॉय is will. तो इसको इन्होंने 1913 के अंदर लंदन के अंदर पब्लिश करवाया और इसकी वजह से इनको लंदन के अंदर बहुत ज़्यादा फेम मिला और इनकी अर्निंग भी अच्छी खासी हुई। इसके बाद इन्होंने 1914 के अंदर लंदन में ही एक और बुक ऑफ पोइम को पब्लिश करवाया, जिसका टाइटल था नॉर्थ ऑफ बॉस्टन। और यहाँ पे आपको ये भी पता है कि 1914 से वर्ल्ड वॉर वन शुरू हो चुकी थी और वर्ल्ड वॉर वन का बहुत ज़्यादा इम्पैक्ट रहा है इंग्लैंड के ऊपर। तो इसको हमने बड़ी डिटेल के साथ वर्ल्ड वॉर वन को डिस्कस किया हुआ है, आप उसे एक दफ़ा ज़रूर देख लीजिएगा। तो 1915 के अंदर इन्होंने दोबारा से अमेरिका की तरफ, यानी ये रिटर्न अपने जहाँ पर पैदा हुए थे, जहाँ पर रह रहे थे, वहाँ पर आ गए इंग्लैंड को छोड़कर। अब इंग्लैंड के अंदर इनको अच्छा खासा वर्क भी मिल रहा था, फेम भी मिल रहा था, अर्निंग भी हो रही थी, लेकिन इन्होंने इंग्लैंड लंदन को इसलिए छोड़ा क्योंकि 1915 के अंदर वो भी वर्ल्ड वॉर वन के अंदर इन्वॉल्व हो चुका था, इसलिए ये दोबारा से अमेरिका आ गए। अब आपने कहना है कि अमेरिका भी तो वर्ल्ड वॉर वन के अंदर इन्वॉल्व था ना? नहीं भाई, वो शुरू के अंदर इन्वॉल्व नहीं था, वो एंड के ऊपर आया था और वो किस तरह से आया था उसको हमने वर्ल्ड वॉर वन के अंदर डिस्कस किया हुआ है। बहरहाल यहाँ पर आपने यही याद रखना है कि Robert frost अपने आबाई वतन के अंदर, अपने मुल्क के अंदर, अमेरिका के अंदर 1915 को आ गए due to world war one. अब Robert Frost ने अमेरिका के अंदर आकर हेनरी हॉल्ट एंड कंपनी के ज़रिए से अपनी वही बुक ऑफ पोइम, यानी जो इनकी फर्स्ट बुक ऑफ पोइम है ना, the boy is will, इसको दोबारा से अमेरिका के अंदर पब्लिश करवाया। तो ये याद रखिएगा कि फर्स्ट टाइम इन्होंने इसे लंदन के अंदर पब्लिश करवाया और then दूसरे नंबर पर जब ये अमेरिका के अंदर आ गए तो इन्होंने the boy is will को यहाँ पर भी पब्लिश करवाया। अब Robert Frost को इस वर्क की वजह से ना सिर्फ इंग्लैंड के अंदर बल्कि अमेरिका के अंदर भी जाने जाना लगा। अब इस वक्त Robert Frost को बहुत ज़्यादा फेम मिल चुकी थी और Robert Frost को फोर टाइम पुलिट्जर प्राइज़ मिला इसके बाद। यानी फोर टाइम पुलिट्जर प्राइज़, आप समझते हैं ना कि पुलिट्जर प्राइज़ से मुराद एक ऐसा प्राइज़ होता है जो कि किसी भी शख्स को एनुअली, ये पॉइंट याद रखिएगा कि एनुअली अच्छी परफॉर्मेंस की वजह से उस शोबे के अंदर दिया जाता है। वो शोबा लिटरेचर का भी हो सकता है, मेडिसिन का भी हो सकता है, कोई भी शोबा हो सकता है, कोई भी डिपार्टमेंट हो सकता है। अगर कोई इंसान उसके अंदर अच्छी परफॉर्मेंस करता है ना तो एनुअली उसे एक प्राइज़ दिया जाता है जिसे पुलिट्जर प्राइज़ कहते हैं। और ये कहाँ से क्वाइंट हुआ, इसको हमने कवर किया हुआ है। अब 19 के अंदर इनको सबसे पहली दफ़ा पुलिट्जर प्राइज़ मिला और इसके बाद 1931 के अंदर कलेक्टेड पोएम की वजह से इनको पुलिट्जर प्राइज़ मिला। अवॉइड the range की वजह से 1937 के अंदर इनको पुलिट्जर प्राइज़ मिला। अ विटनेस ट्री की वजह से 1943 के अंदर इनको पुलिट्जर प्राइज़ मिला। तो इस तरह इनको फोर टाइम इनके लाइफ पीरियड के अंदर पुलिट्जर प्राइज़ मिला है। Robert Frost को इनके लाइफ पीरियड के अंदर पुलिट्जर प्राइज़ के अलावा कांग्रेशनल गोल्ड मेडल से भी नवाजा गया। तो ये भी ज़रा याद रखिएगा वो किस तरह से नवाजा गया। जो Robert Frost है ना, इनको मुख्तलिफ इनॉग्रेशंस के ऊपर यानी मुख्तलिफ तकरीबात के ऊपर बुलाया करता था और ये बहुत अच्छी पोइम पढ़ के सुनाया करते थे। अब Robert Frost ने अमेरिका के प्रेसिडेंट जॉन एफ केनेडी के ऊपर 1981 के अंदर एक पोइम लिखी थी जिसकी वजह से इनको कांग्रेशनल गोल्ड मेडल भी दिया गया और इनको बहुत ज़्यादा फेम भी मिला और इनकी जो फाइनेंशियली डिप्रेशन थी वो भी बड़ी हद तक कवर हो गई। अब Robert Frost के साथ सबसे बड़ी ट्रेजेडी तब होती है जब 1938 के अंदर इनकी वाइफ जो कि एलिनर वाइट होती है, इनकी कैंसर की वजह से डेथ हो जाती है। तो इस वक्त इनको बहुत ज़्यादा सदमा पहुंचता है। Robert Frost की वाइफ की डेथ के बाद इनके राइटिंग स्टाइल के अंदर भी चेंज देखने को मिलता है और इसके बाद 1962 के अंदर ये सोवियत यूनियन भी चले गए और इनको अपने लाइफ पीरियड के आखिरी अयाम के अंदर यानी आखिरी दिनों के अंदर आई साइट का मसला भी बन गया। दिन के वक्त यानी दिन की रोशनी में सनलाइट के अंदर ये वर्ड्स को देख नहीं पाते थे, यानी रीडिंग नहीं कर पाते थे, लिख नहीं पाते थे और बिल आखिर जनवरी 29 1963 को इनकी डेथ हो गई।
Robert Frost के लिटरेरी वर्क के अंदर जो हमें एलिमेंट्स देखने को मिलते हैं, इनमें सबसे पहले नंबर पर नेचर है, यानी लव फॉर नेचर। ये रोमांटिक पोएट थे ना, इन्होंने अपनी जो अर्ली पोएम लिखी है वो लव फॉर नेचर के अकॉर्डिंग ही है, यानी लव फॉर नेचर से ही रिलेटेड है। देन इसके बाद इन्होंने जर्नी ऑफ लाइफ यानी फ्रॉम बर्थ टू डेथ के ऊपर भी लिखा है। थर्ड नंबर पर इन्होंने आइसोलेशन पर भी लिखा है, यानी इंडिविजुअल की लोनलीनेस को इन्होंने इंडिकेट किया है। और इसके बाद इन्होंने मैन वर्सेस नेचर के थीम पर भी लिखा है कि नेचर और मैन का रिलेशन आपस में, इंसानों का रिलेशन किस तरह से है। देन लास्ट के ऊपर जब इनकी वाइफ की डेथ हो गई थी ना, तो इन्होंने लव एंड लॉस और डेथ को भी लिखा है। तो ये इनके राइटिंग स्टाइल के अंदर हमें थीम देखने को मिलते हैं। उम्मीद करते हैं कि Robert Frost की बायोग्राफी से रिलेटेड बहुत सारी चीज़ें आपको क्लियर हो गई होंगी। नेक्स्ट लेक्चर में इनकी famous poem the road not taken को डिस्कस करेंगे। तब तक के लिए इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफिज़।